हेलो गाईस वलकम बग तो मैं यूट्उटूब चानल Automated आज मैं जा रहे हूं Swimming Class जो तो आज है मेरा First Day of Swimming Class और देखते हैं कैसा रहेगा मेरा First Day, क्या कै मैं करती हूं और कैसे मैं Swimming सीखती हूं तो मुझे पहले इसके पहले Swimming नहीं आती है और हमार चाने वाल है मेरा first day है तो I am very much excited और देखते हैं कैसा रहता है first day तो आप देख सकते हो मैं खर से निकल चुकी हूँ और अभी मैं रास्ते में हूँ और अभी मुझे 5 से 10 मिनिट लगेंगे वहाँ पर पहुचने के लिए तो चलो चलते हैं I am very much excited तो यहाँ पर आप देख सकते हो रोड भी बहुत खाली है और अभी मैं आधे distance कवर कर चुकी हूँ अभी आधा distance बाकी है तो चलो चलते हैं So मैं बहुत ही नजदिक आ चुकी हूँ डिसॉर्ट के और अभी हम अंदर जाएंगे और फिर आप देख सकते हो की कैसर है का swimming pool तो चलो चलते हैं अंदर तो यह रहा entrance gate resort का आप देख सकते हो यहाँ से हम अंदर जाएंगे और फिर आगे हमें चल के जाना पड़ेगा विकोज पार्किंग यहीं तक है तो आप देख सकते हो यहाँ पर इतना बड़ा पार्किंग एरिया दिया गया है तो कभी कोई भी आता है तो अपनी गाड़ी को यहीं पर पार्क करते हैं तो यहाँ पर resort भी है तो जिसको नॉर्मली swimming pool में मज़े करने है तो जा सकता है तो आप देख सकते हैं मेरे पीछे दो लटकी जा रहे हैं तो इन लोग भी वहाँ पर स्विंग के लिए five years and about allowed है तो यहाँ पर बच्चे से लेके बड़े तक सब जा सकते हैं five years अबाव के ओके तो आप देख सकते हैं मेरे पापा यहां पर जा रहे हैं और मैं भी जा रही हूं और मुमी पीछे है वह आ रही है तो जैसा कि मैंने आपको बोला था यहां से हम को आके चल के जाना है तो थोड़ा सा बिस्नस रहे गया है यहां पर आप देख से वाच में अनकर भी पीछे दिख रहे हैं तो यहां पर मेरे पापा है और ममी आ गई है पीछे से आप देख सकते हो तो चलो चलते हैं तो यहां पर बाजी में रिसॉर्ट भी है वहाँ पर मस्तव में गाने चल रहे थे तो आप देख सकते हो मैं करने लगी हूं सब्सक्राइब देख सकते हैं और सेसे और मितल 아का सब्सक्राइब रताऊिए हों खोशे ट्राही मिरा से ज्ञाएं लisel अहीं में जोर्फोड़ शिव तो चलते हैं और देख्ते हैं कैसा रहेगा मेरा तो जाते जाते मुझे यहां पर लाइन से जाड़ दिख गए आप देख सकते हो तो मैं मस में एंजॉय कर रही हूं और खेल रही हूं यहां पर कितने छोटे बच्छो जैसा तो चलो मज़े करते हैं और क्या ही करना लाइफ में तो सुवेंग के पहले हैं मैं थोड़ा सा वाम अप करना होता है तो मैं यहां पर रास्ते में स्क्वाइट्स करने लग गई हूं आप देख सकते हो पिर मुझे दिखा गार्डन की ग्रीन अरी तो आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है तो मैं चली गई हूं गार्डन में मज़े करने तो आप देख सकते हो तो यहां से मेरे मम्मियों आ रहे हैं आप देख सकते हो मैं जयाद स्विविंग करना है तो इसलिए मैंने बालों का बन बना लिया आप देख सकते हो मैंने बालों रिदम अच्छी से टाय कर लिया है उपर ताकि मेरे बाल यहां मां फैलेना और आप मैं आ गई हूँ यहां पर बड़ी सी बिल्डिंग है यहां पर तो इसके बाजू को आप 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 दिखा देटी हैं आप अर्फ यहां का एरिया को पिखा देती हैं कर दूंहां कि अपर आप स्विंग के पास में अभी हम चाहेंगे कप्रेंग करेंगे विक्ताइज से पहले से पहना हुआ हुआ है तो चलो जिसका इंतजार तब फाइनली वो जगह आ गया है तो यह रहा मेरा शांडार सा स्पुरिंग पूल आप देख सकते हो कितना बड़ा है और यहां पर सबके पारेंट्स आपे बैठे हुए है यहां पे रही मेरी मम्मी बैठी हुई आप देख सकते हो तो यहां पर मुझे दिखा एक्दम बड़ा सा आम का पेड़ आप देख सकते हो और इसमें लगे हुए है आम तो मैं अभी जाओंगी सुमिंग कैप लगाओंगी और गॉगल्स लगाओंगी और फिर पर थोड़ा सा शावर लोंगी और फिर मैं जाओंगी पूल में तो चलो चलते हैं तो मैं आगर यहां पर शावर लेने आप देख सकते हो और फिर इसके बाद मज़ाओंगी पूल में तो मैं यहां पर थोड़ सा मस्ति करने लग गई टिपर-टिपर बरिस्ता पानी एगाने में डांस करने लगी और फिर मैं जाओंगी पूल में कि आचे सुट फाइनली पूल मैं जाने का टाइम आ गया है और आप देख सकते हो मैं जारी हो पूल के है त्यार मैं जारी हो पूल के अदर इस और अ पुरे पूल के अंदर का वियो और पपा और मैं कर रहे हैं यहां पर सुमिंग मुझे तब अच्छे से आ नहीं रहा है तो मैं पुरा ब्रीधिंग एक्सराइज ही करूगी पहले स्टार्टिंग में और फिर करूगी स्विमिंग तो मैं पानी में डूपकी लगा रही हूँ और फिर मैं स्विमिंग का प्रैक्सिस करने वाली हूँ और यहां पे आप देख सकते हो पापा स्विमिंग चालू है और वो उल्टा स्विमिंग करने का ट्राय कर रहे हैं तो अभी मैं लगा रही हूँ पानी में डूपकी आप द कर देख सकते हो अभी मैंने कर लिए ब्रीधिंग एक्सराइज और अभी मैं जा रही हूं सुमिंग ट्राइ करने तो आप देख सकते हो मैं ट्राइ कर रही हूं सुमिंग करने का सो वाव मैंने थोड़ा सा डिस्टेंस कवर किया है और अभी तो मेरा फर्स्ट ट्राइ है और दीदे दीदे देखते जाना मैं कैसे सुमिंग सीखती हूं तो यहां का जो पानी था ना वो बहुत ही गहरा था मेरे लिए बिकोज मेरी हाइट उतनी नहीं है कि मुझे पानी बहुत कम लगे तो मुझे पानी बहुत गहरा लग रहा था बड़ फिर भी मैं ट्राइ कर रही हूं सुमिंग करने का और आप देखी सकते हो ऐसे सर ने देखा कि हमें सुमिंग नहीं आ रहा है तो हमारे जो सुमिंग के ट्रेनर है वो आ गए है और अभी वो पापा को अलग से सिखाएंगे और मुझे अलग से सिखाएंगे तो आप देख सकते हो वो बोल रहे है पापा को दर सिखने के लिए और मुझे याँ पर सिखाएंगे तो चलो चलते हैं और सीखते हैं तो क्यूंकि मेरा फर्स टे था और पानी बहुत ही गहरा था मेरे लिए तो इसलिए मुझे सर ने वोला कि मुझे किनारे में ट्राइ करना चाहिए तो मैं आ रही हूँ यहाँ पे स्विंग पूल के एकरम किनारे पे तो मैं यहाँ पे धीरे धीरे आ रही हूँ स्विंग पूल के किनारे आप देख सकते हो तो मुझे बहुत ही मज़ा आ रहा स्विंग पूल में स्विंग करते हुए और अभी मैं प्रसीखूंगे अच्छे से तो चलो अभी आ गई हूँ मैं किनारे में और अब ही मैं याप प्राक्षिस करने वाली हूँ तो आप देख सकते हो मुझे तो ये रहा पूल का व्यूद एकदम पास से और आप देख सकते हो पूल का पानी कितना क्लीन है और एकदम मस्त ब्लू वाटर दिख रहा है याँ पे और इसी वाटर को देखकर मुझे गाना आदा गया आज बलू है पानी पानी और मैं बहुत ही अच्छे से ट्राय कर रही थी और बहुत ही मजा कर रही थी तो सुमिंग सीखते सीखते हमारा टाइम खतम हो चुका है और अभी हम निकल रहे हैं पूल से और अभी हम कपड़े चेंज करेंगे और घर पे जाएंगे तो आप देख सकते हो हमें निकलते हुए पूल से तो यही रहा मेरा क्लोज व्यू पूल से निकलते वक और मेरे फेस के एक्सपरेशन से आप देख सकते हो कि मुझे कितना मज़ा आया है और यह रहे मेरे पापा पूल से निकलते हुए तो हम दोने ने बहुत ही मज़े किये है और आप मेरे फेस के एक्सपरेशन से देख सकते कि मुझे कितना जादा मज़ा आया है तो चलो गाईज ये वीडियो आज के लिए बस इतना ही था और मैं आप से मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टड़ा बाबाई टेक केर और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना बाई